हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे एचपीएलसी के सैंपल प्रिपरेशन पे। सपोज आपका सैंपल प्लांट का है तो उसको पहले, सबसे पहले है कि एचपीएलसी में सैंपल का प्रिपरेशन कैसे करें। प्लांट का अगर लीफ है आपके पास या रूट है तो उसमें से आप सैंपल कैसे बनाएंगे, उसका एचपीएलसी के लिए कैसे बनाएंगे, तो हम आज उसकी बात करेंगे। तो आपके सामने जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वह है Soxhlet apparatus. प्लांट का जो एक्सट्रैक्शन प्रोसेस है इससे इसी से किया जाता है। नॉर्मली प्लांट के अंदर जो आपका जो फ्लेवोनॉइड्स होते हैं या टर्पिनॉइड्स होते हैं उनको हम निकालने के लिए एक्सट्रैक्शन प्रोसेस जो होता है वो होता है सो आपका आ, आपका ये जो है ना solvent extraction process. अब इस प्रोसेस में क्या है, अब क्या है आपके सामने जो स्क्रीन पर है जो वाइट का जो वाइट कलर का जो आपको पाउच दिखाई दे रहा है वो है आपका filter paper. जो वॉटमैन filter paper होता है उसमें आपका जो जो प्लांट का जो रूट होता है या लीफ होता है उसको आप ड्राई करके उसमें भर देते हैं। उसके बाद में एक condenser होता है ये उसके ऊपर हम बताएंगे आगे इसके अंदर के कैसे इसको सेटअप तैयार किया जाता है। उसके बाद में इसको हीटिंग मतलब बॉयल किया जाता है हीटिंग मेंटल पर। और उसके बाद में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट हैं वो solvent में आ जाते हैं। Solvent में आने के बाद में उसको रोटावेप पे ड्राई करने के बाद में जो पाउडर फॉर्म मिलता है उसको आप एचपीएलसी पे एनालिसिस करते हैं। फिर एचपीएलसी में एचपीएलसी के अंदर उसको मेथनॉल में डिजोल्व किया जाता है या एथेनॉल में, या भी जो भी आपका मोबाइल फेस है उसमें डिजोल्व किया जाता है। और then उसको एचपीएलसी में अप्लाई करके आप पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट जो होता है, चाहे वो रूटीन हो, चाहे क्यूरिसिटीन हो, चाहे वो गैलिक एसिड हो या टर्पिनॉइड्स हैं या फ्लेवोनॉइड्स हैं या हम कह सकते हैं एल्कोलॉइड्स हैं, उनके बारे में आप उसको क्वान्टिफाई कर सकते हैं और क्वालिटेटिव एनालिसिस कर सकते हैं। तो हम बात करेंगे आज Soxhlet apparatus की, जो कि एचपीएलसी के प्लांट का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है उनके उनके एनालिसिस में काम आता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है आपका इसका सेटअप तैयार करना। इसका सेटअप कैसे तैयार करते हैं, इसको कैसे सॉल्व Soxhlet apparatus लगाते हैं, तो हम इसकी बात करेंगे आगे। इसमें आपको सबसे पहले एक आरबी लेना है जो कि एक लीटर का होना चाहिए, आधा लीटर का भी हो सकता है। और उसके बाद में जो एक लीटर का बिल्कुल वास्ट होना चाहिए। इसके अंदर आपको solvent फिलअप करना होता है। Solvent मेथनॉल हो सकता है, एथेनॉल हो सकता है, एनी solvent जिसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट आपको निकालने हैं वो solvent इसके अंदर होना चाहिए। इसमें आधा लगभग हाफ क्वान्टिटी 500 ml के आसपास इसको solvent होता है। इसके अंदर उसके ऊपर लगता है condenser, जो कि एक इसके अंदर वाटर फ्लो होता है, और एक ये ये condenser साथ में इसका एक सेटअप बिल्कुल सेटअप आप जो filter paper लेंगे, filter paper में वो आपको जो लीफ है या एक जो जिसका आपको एक्सट्रैक्ट निकालना है वो आपको भर भर करके और यहाँ पर रखना होता है। रखने के बाद में आप इसको हीट करेंगे, जो कि हीटिंग मेंटल भी दिखाई दे रहा है आपको। अंदर आपको ऊपर लगा दिया Soxhlet apparatus. इसके अंदर आपको एक्टिव जो जिसका जिसको जिसका आपको एक्सट्रैक्ट निकालना है वो लीफ है या रूट है वो आप ड्राई करके और उसे filter paper के पाउच में आप भर देंगे और आपको हीट इसको हीट करना लगभग हंड्रेड डिग्री के आसपास जो solvent का solvent के अकॉर्डिंग आप उसका टेम्परेचर सेट करेंगे। टेम्परेचर सेट करने के बाद में उसके फ्यूम्स डेवलप होगी, जो एवोपरेशन होगा, और एवोपरेशन होने के बाद में आप एक्टिव इंग्रेडिएंट हैं उस solvent के अंदर आ जाएंगे, आपका जो आरबी है उसके अंदर आ जाएंगे। उसके बाद में उस आरबी को आपको रोटावेप में रोटावेप में आपको solvent को उड़ाना है या ड्राई करना है। ड्राई करने के बाद में जो पाउडर फॉर्म में मिलेगा आपको, वो मिलेगा आपका प्लांट का एक्टिव एक्टिव जो कंपाउंड्स हैं वो मिल जाएंगे आपको। फॉर एग्जांपल रूटीन भी हो सकता है, क्रिस्टीन भी हो सकता है, जिसका आप एनालिसिस करेंगे, जिस solvent में आप करते हैं उसी solvent के आपको उसी solvent के अकॉर्डिंग जो है एक्टिव पार्ट उसके हैं, चाहे वो प्लांट के एक्टिव पार्ट होगा वो आपको मिल जाएगा। Then उसको आप क्या है कि ड्राई करने के बाद में जो पाउडर फॉर्म मिलेगा रोटावेप में जाने के बाद में, उसको आप पर्टिकुलर मोबाइल फेस में डिजोल्व डिजोल्व करेंगे। Then उसके बाद में फर्दर एनालिसिस होती है, फॉर एग्जाम्पल जी करा सकते हैं, एच करा सकते हैं, यूवी करा सकते हैं, I R करा सकते हैं या एन करा सकते हैं, और फर्दर उसके अंदर जो भी एक्टिव पार्ट है उसका आप एनालिसिस कर सकते हैं और उसको उसका मेडिसिन यूज़ जो है आप बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। क्या है इसको ये आपका जो है Soxhlet apparatus वो कैसे काम करता है, कैसे उसका यूज़ कहाँ कहाँ पर है, कैसे आप उससे प्लांट का extraction extraction करते हैं, वो मैंने आज बताई। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you. Subscribe करें चैनल को। Okay bye.